लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए केसियार जी तो केवल अपने महलों में बैटकर नई नई योजनाएं तयार करते हैं और उनके सारे साथी मिलकर उन योजनाओं से कैसे भरष्टाचार किया जाए कैसे पैसा लूटा जाए कैसे तेलंगाला का सारा पैसा उनकी तिजोरी में जाए उनके घर में जाए इसी का प प्रकार से नया पोर्टल तयार हुआ तो हमारे सारे जो रेकॉर्ड है वो गायब हो गय और किसानों को कोई फायदा नहीं मिल रहा किस प्रकार से रूड माफी की घोशना की गए थी कर्ज माफी की घोशना की गए थी लेकिन किसी को माफी नहीं मिली किस प्रकार से डबल बेडरूम का घर आप सभी को देने की बात कही गए थी डबल बेडरूम का घर तो छोड़ द तो इस प्रकार से केवल और केवल हाप सब के साथ धोका हुआ अब इसके उपर अगर सच में एक लोग तांतरीक सरकार एक जनता की सरकार एक रहतू की सरकार हमको लानी है तो तेलंगारा में परिवर्टन करना होगा और उसी परिवर्टन की यात्रा को नेकर बंडी संजय जी निकले है आपका आशिरवाद माँगने के लिए निकले है और आपका आशिरवाद मिलेगा तो महलों में रहना वाला नहीं आपके भीच बैटने वाला नेता आ इस राज्य में नेत्रूत्व करेगा और निश्चित रूप से आपका भी भाग्य बदलेगा और तेलंगाना का भी भाग्य बदलेगा अप संगर्ष शुरू हो गया है मैं आपसे केवल इतना है कहता हूँ इस संगर्ष के नायक बंडी संजे जी को आपका आशिरवाद दीजिए धन्यवाद नमस्कारम